कानपुर की सीसामऊ सीट से Samajwadi Party के निवर्तमान विधायक Irfan Solanki को बड़ी राहत मिली है। बांग्लादेशी नागरिक के फर्जी डॉक्यूमेंट्स बनवाने में मदद करने के आरोप से जुड़े मामले में Allahabad High Court ने Irfan Solanki को जमानत दे दी है। आपको बता दें कि High Court ने इस मामले में निवर्तमान विधायक Irfan Solanki के साथ ही पूर्व पार्षद मन्नू रहमान और मुख्य आरोपी रिजवान मोहम्मद को भी जमानत पर रिहा किए जाने का आदेश दिया है। तीनों आरोपियों की जमानत याचिका पर जस्टिस राजीव मिश्रा की सिंगल बेंच ने एक साथ फैसला सुनाया है। कोर्ट में Samajwadi Party के निवर्तमान विधायक Irfan Solanki समेत अन्य आरोपियों की तरफ से दलील दी गई कि इस मामले में सह आरोपी हिना खान को पहले ही जमानत मिल चुकी है। इसके अलावा उनके खिलाफ कोई भी पुख्ता सबूत नहीं है। आरोपी बांग्लादेश नागरिक वैध वीजे पर भारत आया था, ऐसे में जमानत के हकदार है। अदालत ने इन दलीलों को मंजूर करते हुए आरोपियों को सशर्त जमानत पर रिहा किए जाने का आदेश दिया। अदालत ने अपने फैसले में ट्रायल कोर्ट को इस मामले का निपटारा जल्द करने को कहा है। मामले के मुताबिक बांग्लादेशी नागरिक रिजवान मोहम्मद कुछ साल पहले भारत आया था। यहां उसने हिना खान नाम की एक युवती से शादी कर ली। शादी के बाद हिना को लेकर बांग्लादेश चला गया। हिना ने वहां बांग्लादेश की नागरिकता ले ली। वहां उनके तीन बच्चे भी हुए। साल 2016 में रिजवान और हिना बच्चों के साथ वापस भारत आ गए और कानपुर में रहने लगे। यहां उन्होंने फर्जी डॉक्यूमेंट्स के आधार पर आधार कार्ड और बच्चों के जन्म प्रमाण पत्र बनवा लिए। इस मामले में साल 2022 में रिजवान और हिना खान समेत पांच लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। पुलिस की जांच में सामने आया था कि रिजवान और हिना के स्थानीय पार्षद मन्नू रहमान और तत्कालीन विधायक Irfan Solanki की मदद से फर्जी डॉक्यूमेंट तैयार किए गए थे। फिलहाल इस मामले में जमानत मिल गई है Irfan Solanki को। इसके बावजूद Irfan Solanki जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे क्योंकि उनके खिलाफ कई दूसरे मामले भी अभी पेंडिंग पड़े हैं। निवर्तमान विधायक Irfan Solanki इन दिनों यूपी की महाराजगंज जेल में बंद है। Irfan Solanki और अन्य आरोपियों की तरफ से उनके अधिवक्ता विनीत विक्रम और अनूप त्रिवेदी ने दलीलें पेश की। अधिवक्ता विनीत विक्रम के मुताबिक अदालत ने तीन जमानत अर्जियों पर एक साथ फैसला सुनाया है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।